Human ability to perceive
इंसान के बोध की क्षमता केवल शब्दों को समझने से कहीं परे है। इस समय मैं बोल रहा हूँ, दरअसल आपके बोध की क्षमता इन शब्दों से कहीं परे है जो आप सुन रहे हैं। लेकिन चूँकि आपके मन को ट्रेनिंग मिली है, कही हुई चीज़ को न केवल सुनने की, बल्कि याद करने की और लिख लेने की, कुछ लोगों के हाथ में बहुत खुजली हो रही है। आपको जो बात काम की लगती है, उसे लिखना ज़रूरी है।
written down.
लेकिन मनुष्य का बोध इससे कहीं परे तक जाता है। कुछ दिन पहले, अभी चार दिन पहले ही, मैं इस देश के एक माने हुए पर्यावरण वैज्ञानिक से कुछ विषयों पर बात कर रहा था।
And uh, we were just talking,
और डिनर के दौरान हमने आपस में बहुत सी चीज़ों पर चर्चा की। तो उसने पूछा, सद्‌गुरु, आप कौन सी किताबें पढ़ते हैं? मैंने कहा, मैं एस्ट्रिक्स और डेनिस द मेनेस पढ़ता हूँ।
reading.
मुझे और कुछ पढ़ने का मौका ही नहीं मिलता, क्योंकि मैं लगातार सफ़र में रहता हूँ। अखबार ही पढ़ लूँ तो बहुत बड़ी बात है। फिर आपको ये सारी जानकारी कहाँ से मिलती है? मैंने कहा कि मैं आपसे उठा रहा हूँ। आपने ये सब पढ़ रखा है। मैं क्यों फिर ये सब पढ़ूं? मैं उन सब किताबों को नहीं खोलता। आप यहाँ बैठे हैं और मैं इन सभी चीज़ों को उठाकर बातें कर रहा हूँ। लेकिन आपको ये सारे टेक्निकल शब्द कैसे पता चले? मैंने कहा, क्या ये आपके दिमाग में मौजूद नहीं है? मुझे जब चाहिए मैं उन्हें उठा सकता हूँ। मैं वो सारी बकवास कभी नहीं पढ़ने वाला, क्योंकि वैसे भी वो शब्द मेरे लिए कोई मायने नहीं रखते। क्योंकि मनुष्य का बोध इससे कहीं परे है, इसलिए मैं कहता रहता हूँ कि बस मेरे साथ रहिए, बस मेरे साथ रहिए। अगर आप बस यूँ ही मेरे साथ रह सकें तो इसे जानने की आपकी क्षमता मेरे कहे हर एक शब्द को लिख लेने की तुलना में कहीं ज़्यादा होगी। अगर आप ये सारे शब्द बटोर लेते हैं तो वास्तव में आप कुछ नहीं जान पाएँगे। क्या मैं आपको एक राज बताऊँ? एक ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी खरीद लीजिए। मेरी सारी बातें उसमें पहले से लिखी हैं।
No?
आपको बस उसे अरेंज करना है। इस तरीके से आपको कुछ हासिल नहीं होगा। तो बोध को बढ़ाना ज़रूरी है, क्योंकि आप उसी को जानते हैं जो आपके बोध में होता है। बाकी सब बस कहानी और कल्पना है है ना? जो आपके बोध में है और आपने अनुभव किया है, आप बस उसी को जानते हैं। बाकी सब खोखली कहानियाँ हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कहानी कितनी शानदार है, ये फिर भी बस एक कहानी है जो आपके जीवन में कोई बदलाव नहीं लाएगी। अगर इसे आपके जीवन में कोई बदलाव लाना है तो इसमें अनुभव का एक आयाम होना चाहिए। वो तभी होगा जब आपके पास ऐसा बोध होगा। आपने विवेकानंद के बारे में सुना है? हुँ?
He's the first yogi who came
वो पहले योगी थे जो अमेरिका आए थे अठारह में और उन दिनों एक लहर सी उठा दी। वो यूरोप भी गए और अमेरिका से वापस लौटते समय वो एक जर्मन फिलोसोफर के घर मेहमान थे।
and after dinner they met,
डिनर के बाद वो स्टडी रूम में बैठकर आपस में चर्चा करने लगे। वहाँ मेज पर 700 पेज की एक बड़ी सी किताब रखी थी।
which was over seven hundred pages.
विवेकानंद ने कहा, क्योंकि वो आदमी किताब की बहुत बड़ाई कर रहा था, उन्होंने कहा, क्या आप मुझे एक घंटे के लिए किताब दे सकते हैं? मैं देखना चाहता हूँ कि इसमें क्या है।
That man laughed.
वो आदमी हंसने लगा। उसने कहा, आप एक घंटे में इस किताब को पढ़ने वाले हैं। मैं इसे कई हफ्तों से पढ़ रहा हूँ, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि ये इतनी जटिल है। और वैसे भी ये किताब जर्मन भाषा में आपको ये भाषा आती भी नहीं। एक घंटे में आप क्या करने वाले हैं? विवेकानंद ने कहा, आप किताब दीजिए, मैं देख के बताता हूँ। तो उन्हें वो किताब दे दी गई। उन्होंने किताब को अपने दोनों हाथों के बीच में पकड़ा और आँखें बंद करके बैठ गए।
After one hour.
एक घंटे बाद किताब वापस करते हुए उन्होंने कहा, इसमें कुछ भी खास नहीं है। उस आदमी को लगा कि यह तो घमंड की हद हो गई। आपने किताब को खोला तक नहीं और आप उसके ऊपर कमेंट कर रहे हैं। आपको यह भाषा तक नहीं आती।
So he…
वो थोड़ा नाराज़ सा हो गया कि ये कैसी बकवास है। विवेकानंद ने कहा, आप किताब के बारे में कुछ भी पूछ लीजिए, मैं आपको बता दूँगा। ठीक है, पेज 633 में क्या लिखा है? विवेकानंद ने एक एक शब्द दोहरा दिया।
You ask any page.
आप बस पन्ने का नंबर बोलिए, वो उस पन्ने पर लिखी बातों को शब्दशः बता देंगे। फिर उसने पूछा, ऐसा कैसे हो सकता है? आपने किताब खोली तक नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है?
He said, that's why.
उन्होंने कहा, इसलिए लोग मुझे विवेकानंद कहते हैं। विवेक यानी बोध। उनका नाम नरेंद्र था। उनके गुरु उन्हें विवेकानंद कहते थे, क्योंकि उनके बोध की क्षमता ऐसी थी। तो उन्होंने कहा, इसलिए मुझे विवेकानंद कहते हैं।
So perception.
तो जीवन का बोध, आप सारी चीज़ों को अपने लॉजिकल माइंड में प्रोसेस नहीं कर सकते। ये इस तरह काम नहीं करता, क्योंकि तर्क जीवन की बहुत सारी चीज़ों को नकार देता है, जिनके बिना आप जी नहीं सकते।